Hello everyone, welcome to KV teachers guild. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे चौथी कक्षा हिंदी का एक क्वेश्चन पेपर। ये प्रथम आवधिक परीक्षा सत्र 2023-24 का पेपर है, KENDRIYA VIDYALAYA संगठन का। और सबसे पहले है पठित गद्यांश। एक पैराग्राफ गिवन है जो आपकी पाठ्य पुस्तक से है। बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करते थे। बीरबल की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की भी कुछ नहीं चल पाती थी। इसी कारण कुछ दरबारी बीरबल से जलते थे। वह बीरबल को मुसीबत में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। अकबर के खास दरबारी ख्वाजा सरा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत अभिमान था। बीरबल को तो वे अपने सामने निरा बालक और मूर्ख समझते थे। ठीक है, पहला प्रश्न है, बादशाह अकबर के मंत्री का क्या नाम था? बादशाह अकबर के मंत्री का नाम बीरबल था। आगे, ख्वाजा सरा को किस बात का अभिमान था? ख्वाजा सरा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत अभिमान था। अपनी विद्या और बुद्धि का। आगे, बादशाह अकबर का खास दरबारी कौन था? बादशाह अकबर का खास दरबारी ख्वाजा सरा था। नेक्स्ट, ख्वाजा सरा बीरबल को अपने सामने क्या समझते थे? ख्वाजा सरा बीरबल को अपने सामने निरा बालक और मूर्ख समझते थे। नेक्स्ट, विलोम शब्द लिखिए, नापसंद, पसंद, चतुर, मूर्ख। नेक्स्ट, अब एक अपठित गद्यांश है, ये आपकी पाठ्यपुस्तक से नहीं है। एक चिड़िया थी, उसने एक पोटली बना ली और अच्छा या बुरा जो भी उसके साथ होता था वह एक छोटा सा पत्थर उस पोटली में डाल देती थी। कुछ ही दिनों में उसकी पोटली बहुत भारी हो गई, जिस कारण वह चिड़िया उड़ नहीं पा रही थी। कुछ और दिन बीतने पर फिर उसका चलना फिरना मुश्किल हो गया। हम भी अगर पुरानी और प्रिय बातों को अप्रिय बातों को भूलकर भविष्य के पथ पर अग्रसर नहीं होंगे तो हम कभी वर्तमान का आनंद नहीं ले पाएंगे। ठीक है, उपयोग उपरोक्त गद्यांश से प्रश्नों के उत्तर लिखिए। चिड़िया पोटली में क्या डाल देती थी? चिड़िया पोटली में एक छोटा सा पत्थर डाल देती थी।
चिड़िया उड़ क्यों नहीं पा रही थी? चिड़िया उड़ नहीं पा रही थी क्योंकि उसकी पोटली बहुत भारी हो गई थी। आगे कुछ और दिन बीतने पर क्या हुआ? कुछ और दिन बीतने पर उसका चलना फिरना मुश्किल हो गया। आगे इस गद्यांश से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस गद्यांश से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें पुरानी और अप्रिय बातों को भूलकर भविष्य के पथ पर अग्रसर होना चाहिए, तभी हम वर्तमान का आनंद ले पाएंगे। नेक्स्ट, विलोम शब्द लिखिए। आसान, मुश्किल, प्रिय, अप्रिय। नेक्स्ट, लेखन, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तूफान क्या होता है? बादलों को तूफानी क्यों कहते हैं? सो तेज़ हवाओं को तूफान कहते हैं। और बादलों को तूफानी इसीलिए कहा गया है, इसीलिए कहते हैं क्योंकि वे तेज़ हवा के साथ, वे अपने साथ तेज़ हवा के साथ वर्षा लेकर आते हैं, बारिश लेकर आते हैं। नेक्स्ट, आगे है ख्वाजा सरा ने बीरबल से पहला प्रश्न क्या पूछा? ख्वाजा सरा ने बीरबल से पहला प्रश्न पूछा था कि विश्व का केंद्र कहाँ है, संसार का केंद्र कहाँ है? तो उन्होंने कहा था कि जहाँ आप खड़े हैं जिस स्थान पर, वही संसार का केंद्र है। कहाँ है? आगे दिनेश क्या खोज रहा था? दिनेश उस चीज़ को खोज रहा था जिसके गिरने की आवाज़ आई थी, जो कि एक्चुअली में एक किरमिच की गेंद थी। सो दिनेश, लेकिन जब वो खोज रहा था तब उसे नहीं पता था, तो आप किरमिच की गेंद नहीं लिखेंगे। दिनेश वह चीज़ खोज रहा था जिसकी गिरने की आवाज़ आई थी। नेक्स्ट, आगे है व्याकरण। सबसे पहले पर्यायवाची शब्द लिखो। बादल, मेघ, पानी, जल। संज्ञा शब्द किसे कहते हैं? उदाहरण में संज्ञा शब्द पर गोला लगाए। संज्ञा किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति, वस्तु, वस्तु, भाव और भाव, जाति, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। और भारत हमारा देश है, इसमें संज्ञा क्या है? भारत और देश। नेक्स्ट, सर्वनाम शब्द पर गोला लगाएं। रेखा अपनी माँ के साथ बाजार गई। सर्वनाम जो संज्ञा के बदले शब्द आए हैं, अपनी, अपनी मतलब रेखा की। हम सब भारतीय हैं, हम। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। आरंभ, अंत, आसान, कठिन। मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। कलाई खुल जाना, कल, कलाई खुल जाना मतलब भेद खुल जाना, इसे कलाई होता है, कलाई खुलना, भेद खुलना। सो, कोई भी नाम आप लिख देंगे। सोहन बहुत दिनों से घोटाला कर रहा था, आज उसकी कलाई खुल गई। आगे रचनात्मक लेखन। बादल का चित्र बनाएं व उस पर पांच वाक्य लिखें। बादल का चित्र बनाएंगे यहाँ पर आप इस तरीके से, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं और फिर इस पर पांच वाक्य लिखेंगे। पहले, बादल आकाश में, आसमान में दिखाई देते हैं, दिखाई देते हैं। बादल काले, सफ़ेद व भूरे रंग के होते हैं। बादल बारिश लेकर आते हैं। बादल नदी, झीलों, तालाबों आदि के पानी से, पानी के भाप बनकर उड़ने से बनते हैं।
समुद्र बनते हैं और बादल आसमान में दौड़ लगाते रहते हैं। बादल तूफानी होते हैं। ओके, नेक्स्ट, आगे है वर्तनी। सही शब्द पर गोला लगाएं। मुश्किल, संतुष्ट। शब्दों के अर्थ लिखिए। विश्वास, यकीन, संसार, दुनिया। नेक्स्ट, खाली स्थान भरो। सूरज आसमान में दौड़ रहा है, मक्खी ने शेर को जगाया। बादलों को और क्या नाम दिए दिया गया है? शब्दों को पूरा करें। माँ से बादलों को नाम दिया गया है मतवाले, तूफानी, जोकर। दिए हुए वाक्यों वाक्य के लिए सही शब्द लिखें। जिस स्कूटर के दो पहिए हो उसे हम बोलते हैं दुपहिया। जिस झंडे में तीन रंग हो, तिरंगा। ओके, that's all students. ये था चौथी कक्षा हिंदी का एक question paper. Thank you so much for watching.